ग्यानदारत सेनल की ओनलाइन प्लेटफोर्म पर आपका स्वागत है व्याख्याता भरती परिक्षा 2019 की तैयारी कर रहे विद्यारतियों के लिए यह वीडियो अत्यम मैथपूर होने वाला है क्योंकि इसमें आज हम चर्चा करने वाले सेक्षिक प्रशाशने में प्रबंद वैसे भी स्कूल मैंजमेंट का यह टोपिक आपके लिए इसलिए महत पूर्ण है क्योंकि इससे 15 प्रशन 30 अंक के पूछे जाएंगे दोस्तों यदि आप इसकी डिटेल्ड वीडियो देखना चाहते हैं तो इस टोपिक की हमने डिटेल्ड वीडियो भी बना रख्ये जिस प्रशन को फर्स्ट कोष्ण है विद्याले प्रबंद प्रिक्रिया के अंग है आपके सामने है नियोजन शंगठन नियंतरन या फिर सभी कि यह पर जो आपका सई आंसर होगा वह उपरियूब्ट सभी फोर नुमर का अंसर आपका बिल्कुल सई होगा दोस्तों आपको बत नेक्स्ट कोश्यन है विद्याले प्रबंद का मानवे घटक नहीं है। फस्ट ओप्शन प्रदान अध्यापक, शिक्षा मंत्री, अध्यापक, अभिवावक। यहां पर जो आपका सही आंसर होगा वह होगा। दो नमबर अर्थात, शिक्षा मंत्री, विद्याले प्रबंद का मानवे घटक नहीं है। नेक्स्ट कोश्चन है प्रबंद का अर्थ, पूर अनुमान लगाना, नियोजन करना, उपदेश देना, समन्वे करना, नियंतरन करना है। तो आपको पताना है, इस परिबाशा को हेंरी फियोल की है, Kazakhstan, जेबी सियर्स, लूथर गुलिक या फिर एबी मौलमेन। तो यहां पर जो आपका सही आंसर होगा, वो है हेंरी फियोल। तो यह परिबाशा किस की है? यह परिबाशा है हेंरी फियोल की। नेक्स्ट क्वेशन है, विद्याले प्रबंद सनरचना के पद सोपान में सर्वोचि स्थान पर होता है? तो विद्याले मेनेजमेंट, स्कूल मेनेजमेंट में सबसे उपरी सीडी में जो होता है, वो कौन होता है? शिक्षावंधरि, जिला शिक्षादिकारी, संस्ताप्रदान या फिर वरिस्ट लिपिक, यहां पर जो आपका सईज आंसर होगा, वैह होगा संस्ताप्रदान, क्योंकि संस्ता में सबसे प्रदान, संस्ताप्रदान ही होता है. Next question है, नेमिलिखित वाक्के में रितिस्तान की पूर्तिकी तो ये कोश्चन बन रहा है आपका सैक्सिक प्रिक्रिया के मंत्री करण को खालिस्तान उपागम के नाम से जाना जाता तो कहने करती है कि सैक्सिक प्रिया के मंत्री करण को किसको जो है उपागम के नाम से जाना जाता इसमें प्रणाली विसलेशन, शिक्षन उपागम, हार्डवेर उपागम या फिर सौफ्टवेर उपागम तो यहां जो आपका सही आंसर होगा वो होगा हार्डवेर उपागम Next question है सेक्षिक तक्निकी की परिभासा के मूल में नहीत है शिक्षा को जन समुदाय तक ले जाना शिक्षन अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना नए नए उपकरणों का आविश्कार करना या फिर सिक्षा में नवाचार को इस्थान देना तो यहां जो आपका सही आंसर होगा वो होगा सिक्षन अधिगम प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना next question है software शब्द का शरपरतम परियोग किया था तो software शब्द का सबसे सह पहले इस में से किनों ने परियोग किया इस किनार ने टिकेटण ने, भ्राईमर ने या फिर गेगने ने तो यहां पर जो आपका सफ़ी अंसर होगा वो होगा C अर्थाद ब्राईमर प्रद्योगी की का लक्ष है शुधार लाना, शेक्षिक प्रद्योगी का लक्ष किस में शुधार लाना है, प्रशिक्षन की प्रभावक्ता में, शिक्षन एवं प्रशिक्षन की प्रभावक्ता एवं दक्षता में, शिक्षन की प्रभावक्ता एवं दक्षता में, या फि तो आपका सही अंसर होगा, वो सही अंसर होगा D, अर्थात सिक्षण की प्रभावक्ता, यह यहां पर सही अंसर होगा. नेक्स्ट कुश्चन है, शोफ्ट वेयर है, शोफ्ट वेयर रिक्त ट्रांस्पेरिंसी है, भारत की भोगुलिक संरचिना पर बना चलचितर है, ओरेड प्रोजेक्टर है, यह फिर दूर दर्शन है, तो शोफ्ट वेयर क्या है, यह यहां पर आपका जो सही अंसर होगा, वो ह होगा रिक्त ट्रांस्पेरेंसी शोफ्ट्वेयर एक रिक्त ट्रांस्पेरेंसी है नेक्स्ट कुश्चन है रास्ति ये पाथि चरिया प्रारूप दो हजार पांच सिक्षकों के कुछ गुणों का सुझाव देता है इन गुणों के अपेक्षित परिणाम निम्न तालिका में दिये गए हैं इनका सही मिलान काखी करना है अप्सन है आपके यहाँ पर ग्यान सही उपकरनों का प्रियोग सेकंड है दरश्टी कौन कक्षा में विविद परिस्तियों का निर्मान थर्ड है बालक की प्रकरती से जुड़ा हूँ फूर्थ है कोशल सिद्धानतों की तुलनात्मक परिस्तुती तो आपको इस तालिका में मिलान करना है सही सी इसमें फर्स्ट ऑप्सन है आपका सेकंड थर्ड और फूर इसके अकोर्डिं वो बैठेगा सेकंड अर्थात जो फर्ष्ट है फूर्थ से ग्यान तो होगा सिद्धानत की तुलनात्मक परिस्तुती सेकंड होगा वो थर्ड से मिलेगा आकर जिसके अंतरगत दरष्टि कौन बालक की प्रकरती से जुड़ाओ और इसके अंतरगत जो थर्ड है वो अर्थात सही उपकरणों का प्रियोग कोशल है नेक्स्ट कोश्चन है सिक्षा प्रशासन तथा च्छात्र के संबंदों को बताने वाला कार्क है यहां आपके ऑप्शन है शिक्षा संरचना में बालकों के व्यक्तित निर्मान के प्रावधान शेकंड बालक को घर से दूर रखने के प्रावधान नमबर तीन बालक को समाज से प्रतक रखने का प्रावधान नमबर फोर है अब शिक्षा संरचना में बालक के एकांकी पक्ष का विकास करने के प्र आपका जो सई अंसर आएगा वो है नमबर वन अर्थात सिक्षा संरचना में बालकुर के व्यक्तित निर्मान के प्रावधान नेक्स्ट कोश्चन है प्रबंदन के लिए लोग प्रिये शब्दावली पॉस्ट कॉर्ड जहां देना पॉस्ट कॉर्ब किसके द्वारा दिया गया बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन है पॉस्ट कोड का नियम नमबर वन एल उर्विक जैकंड मेरी पार्क फॉलेट थर्ड लूथर गुलिक फॉर्थ है एल्टन में हो तो यहां आप स्वेतवी प्रिक्षन कर सकते हैं जो आपका सई अंसर होगा वो होगा लूथर गुलिक यह पॉस्ट कोड जो नियम है यह लूथर गुलिक के द्वारा दिया हुआ है नेक्स्ट कोशिन है निमन में कौन सा सैक्षिक प्रबंदन का प्रमुख कारियों में से नहीं है तर्था नियोजन, निरणैन, संचालन या नियंतरन इन में से कौन सा है जो सैक्षिक प्रबंदन का प्रमुख कारिये नहीं है तो इन चार उप्सनों में जो आपका सई होग प्रबंदन का प्रमुकारिय नहीं है नेक्स्ट क्वेश्चन है नेमिल लिखित वाक्यों का मुल्यांकन कीजिए दैनिक जीवन में वैग्यानिक ज्यान का प्रियोग करने की विदी के तकनिकी कहते हैं हैं सेकिनड अस्ट ऑ कि अन्तर विकल्प आपका एक कही रहा हैं एया सत्य है दो जैड्स कि कर दोनों ही असद्य तो इसकी आंतर रगद जो आपका सही अंसर होगा वो C है, पहला सत्य दूसरा सत्य अर्थात, दैनिक जीवन में वैग्यानिक गान का प्रियोग ये तकनिकी है, ये बिलकुल सही है, तकनिकी मशीनों का उप्योग ये बिलकुल भी सही, नहीं इसलिए इसमें कथन एक सही होगा, नेक्स्ट कोशिन है, शिक्षा के छेतर में तकनिकी आ जाने से, शिक्षा महेंगी हो गई है, चात्रों की अधिकम छमता कम हो गई है, शिक्षा छेतर की अवधारणाओं में क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है, या फिर अध्यापकों का अभाव हो गया है, तो इन में जो आपका सही अन्षर होगा वह होगा सिक्षा छेत्र की अवधारनाओं में कुरांतिकारी परिवर्तन हुआ है अगला कुश्चिन है प्रणाली विश्लेशन का मुख्य उद्देश है सिक्षा मनोविज्यान के छेत्र में नए-एप्रयोग करना सिक्षण कोशलों का विबक्त क करना शिक्षा प्रशाशन एंवं प्रबंद को वैज्णिक आधार देना सिक्षा जगत के विविन पहलों की जाच करना तो यहां जो आपका सई अंसर होगा वो C है सिख्षा प्रशाशन एवं प्रबंद को वैज्ञानिक आधार देना यह यहाँ पर आपका सही अंसर होगा नेक्ट कुश्चन है विद्याली लक्षों की प्राप्ति है तू अनुशाशन का कौन सा रूप सरवाधिक उप्युक्त है ए देनात्मक अनुशाशन प्रभावात्मक अनुशाशन स्वय अनुशाशन या कठोर अनुशाशन यहाँ जो आपका सही अंसर होगा वो है थर्ड श्वय अनुशाशन अर्थात विद्याली लक्षों की प्राप्ति के लिए श्वय अनुशाशन सरवाधिक उप्युक्त है और तो नहीं है ज्यान, अनभूति, अभ्यास या सुरक्षा की भावना तो यहां, जो आपका सही अंसर होगा वो होगा सुरक्षा की भावना फ्रोग अगला क्वेश्चन है सिछ्छा के विकास के लिए व्योस्तित योगना बनाने को कहा जाता है शैक्षिक विकास, शैक्षिक नियोजन, श्वावलंभी योजना या दूरगामी योजना यहां पर जो आपका सही आंसर होगा वह होगा सेकेंड शैक्षिक नियोजन Next question है नियोजन तंत्र के इस त्रों में से जो नहीं है जिला इस्तर, केंडरी इस्तर, मद्द इस्तर या राज इस्तर यहां पर जो सही है नियोजन तंत्र का वह मद्द इस्तर नहीं होता है जिला इस्तर होता है केंडरी या राज इस्तर यह इस्तर नहीं होता है Next question है विद्याले प्रबंद का मुख्य लक्ष है शाला भवन को आकरशक बनाना, शिक्षकों की विवस्था करना, कारिय ले प्रणाली को शुदारना या विद्यार्थियों का सर्वांगिन विकास करना तो यहां आपका सही आंसर होगा विद्यार्थियों का सर्वांगिन विकास करना नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट इसे प्रदर्सित करने वाला सिद्दान्त है अपवाद का सिद्दान्त लोच का सिद्दान्त अनुरूपता का सिद्दान्त या फिर आपचारिकता का सिद्दान्त या जो आपका सही अनसर आएगा वो है लोच का सिद्दान्त यह विद्याले प्रबंद को नहीं ज्यादा का विसे है नमर वन सिक्षक शिक्षा में ICT सेकंड बिना बोज के शीखना थरड प्रिशारण के माद्दम से सीखना फौर्थ उपर्युक्त में से कोई नहीं तो यहां जो आपका सही अंसर होगा वो सही अंसर है सही अंसर हुआ यहां पे सेकंड बिना बोज के सीखना यह यस्पाल समिती रिपोर्ट का मुख्य विशाय था नेक्श कोईशन है निमिल लिकित में इसे किसने पहले बुनियादी सिक्षा का विचार प्रती पादित किया नमर वन डॉक्टर जाकिर हुसेन डॉक्टर राजजिंद्र प्रिशाद महत्मा गांदी यह रविन्ना टेगोर बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है पूछा भी जा चुका है 2014 फर्स्ट ग्रेड एक्जाम के इंतर गती यह कोश्चन आ चुका है तो बुनियादी शिक्षा जो जुड़ी हुई है वो मात्मा गांदी से जुड़ी हुई है थरड अंशर आपका सही होगा नेक्स्ट कोश्चन है सैक्षिक तक्निकी का उप्योग हो रहा है रूश में अमेरिका में भारत में यह संपोण विस्व में निमिलिकित वाक्यों का मूल यांकन कीजिए निमर वन सैक्षिक तक्निकी कारत है सिक्षण में प्रोध्योगी की सैक्षिक तक्निकी कारत है सिक्षा की प्रोध्योगी की तो उप्सन इनके आपके सामने क्या फर्स्ट सत्थ है सेकंड भी सत्थ भी कह रहा है कि फस्ट असत सेकंड असत थर्ड ओप्शन कह रहा है कि एक सत सेकंड असत यह डी कह रहा है कि फस्ट असत सेकंड सत तो यहां पर जो आपका सही अंसुर आएगा वो सही अंसुर आप सोचें तो वो सही अंसुर यहां बैठेगा आपका ए ओप्शन अर्थात दो सेख्षिक टक्निकी शिख्ष्ण में प्रोद्योगी किए सिख्षा यह कि प्रोद्योगी कि इस प्रोद्योगी कि तो यहां जो आपका सई आंसर होगा वो सई आंसर है जी ओ एम लीथ अर्थात इजन के द्वारा ये परिवाशा दी गई है नेक्स्ट कोश्चन है इन में से सोफ्ट्वेयर उपागम के अंतरगत कौन साता है अभी क्रमित अनुदेशन, कम्प्यूटर, टीचिंग मसीन या फिर बंद परिपत दूरदर्शन तो यहां पर जो आपका सई आंसर होगा वो सई आंसर है अभी क्रमित अध्यन नेक्स्ट कोश्चन है सेक्सिक तक्निकी का उद्देश है शिक्षा के उद्देशों का निरदारण, पाठिवस्तू का विशलेशन, ज्यान का संचय, विकास और प्रशार या डी उपरियुक्त सभी तो यहां जो आपका सई आंसर होगा वो डी होगा उपरियुक्त सभी नेक्स्ट कोश्चन है सेक्सिक प्रबंदन में नियोजन का सूत्रपात किस ने किया? लूथर गुलिक ने, जॉन डीवी ने, नन द्वारा या फिर एस एन मुखरजी के द्वारा तो इन चारों अप्सणों में जो आपका सई आंसर होगा वो सैक्सिक प्रबंदन में नियोजन का सूत्रपात करने वाला मनोग्या नी है वो लूथर गुलिक आपका सई आंसर होगा नेक्स्ट कॉस्च्टन एं विद्यालय के कुशल प्रशाषन में शंकिर्ण दर्श्ट ckorn वाले स्थानिय नेता मुख्य रूप से बादक बनते हैं क्यों की वे सिक्षकों पर निगाह रखते हैं सेकंड शिक्षकों पर डबाव डालते हैं प्रती दिन के कारियों में अस्तक्षेप करते हैं या विद्याले के खर्चों पर नियंतरन रखते हैं तो इन चारों उप्सोनों में जो आपका सही अंसर है वो थरड़ है कि वो प्रति दिन के कारियों में अस्तक्षेप करते हैं नेक्ष्ट कोशन है योगता शंबंदी सैक्सिक प्रशासन के व्यक्तिकत कारक का लक्षन नहीं है आत्मचेतना बहुत्दिक योगता सत्ता की योगता या फिर सारेरिक योगता तो इन चारों में जो आपका सही आंसर बैठा है वो सही आंसर होगा सत्ता की योगता सैक्सिक प्रशाशन के व्यक्तिकत कारक का लक्षन नहीं है नेक्स्ट कोश्चन है अभिवर्ति सम्मंदी सैक्षिक प्रशाशन के व्यक्तिक कारक का लक्षन नहीं है शिक्षा के उद्देश सहयोग सत्ता या प्रशाशक यहां चार ओप्षनों में जो आपका सही आंसर होगा वो नेक्स्ट कोश्चन है नेवन में से सैक्षिक प्रशाशन की उप्योगिता साबित नहीं करने वाला उधारण है नमबर वन शामाजिक रीतियां सेकेंड मानविय शंबंदों का विकास थर्ड सिक्षा को शेव मानना या फिर प्रियासों का एक ही करण यहां पर जो आपका सही अनसर होगा वो सही अनसर है वन शामाजिक रीतियां नेक्स्ट कोश्चन है दैनिक जीवन में वेग्यानिक ज्यान का प्रियोग करने की विदी की तक्निकी को कहते हैं सेकेंड तक्निकी होती है वसीनों को प्योग यह जो दो कथन है इनमें आपको सत्य और अशत्य पहचार तो इन चारों उप्सवनों में जो हमें सही अनस्वर लग रहा है वो सही अनस्वर है कि इसमें यह तो सत्य और यह असत्य है तो यह सही बैठे का आपका C उप्सवन नेक्स्ट कोश्चन है वर्तमान संदर्म में सैक्षिक प्रशासन से आश्य है ए सिक्षा के संबन्द में योजना बनाना बी निर्देशन तथा परिव्यक्षन करना C संग्ठन पर ध्यान देना D उपर्यूक्ष सभी तो यहां जो आपका सही अनसर होगा वो D होगा उपर्यूक्ष सभी नेक्स्ट है गैट जलने सैक्षिक प्रशासन को कितने भागों में बाटा है तो ओप्सन आपके सामने 12, 2, 6 या फिर 4 तो गैट जलने जो सैक्षिक प् नेक्स्ट कोश्चन है आधुनिक संप्रते के अनुसार शैक्षिक प्रबंद के कितने तत्व शामिल हैं ओप्सन आपके सामने 3, 6, 12 या फिर 10 तो यहां जो आपका सही अनसर होगा वो सही अनसर इन ओप्सन के अकोर्डिंग आपका बैठ रहा है वो है 6 तो B ओप्सन यहां पर आपका सही होगा लाइन प्रब्स है नेक्स्ट कोशन है नेस विले ने श्विले जिक्ष्षा प्रशाष्ण में किस नेतरुत सहली का विकास किया लोच सीलता सहली जखषिता शंप्रते शैली अनु रूपय शैली या इन में से कोई नहीं तो इन चार उप्सनों में और सुमेलित करना है नमर वन सैक्षिक तक्निकी सैक्षिक मनुविज्ञान का विस्तारित रूप है। सैक्षिक तक्निकी सिक्ष्ण अधिगम का भिन अंग है। इन दोनों में हमें बताना है कि या तो यह दोनों सत्य या यह दोनों अशत्य या इन में से एक सत्य या एक अस तो इन सूची का मिलान करने पर जो हमारा सही अंसर आता है वो सही अंसर यहां पर होगा हमारा भी अर्थात इसमें नमबर वन जो है यह तो सत्य है और नमबर सेकंड है यह असत्य है नेक्स्ट कोश्चन है योगता समंदी सैक्षिक प्रशासन के व्यक्तिगत कारक का लक्षण नहीं है ओप्सन एक है इसमें आत्मचेतना बौद्दिक योगता सत्ता की योगता या शारिरिक योगता इन चारों में जो आपका सही अंसर है वो सही अंसर है थर्ड सत्ता की नेक्स्ट कुश्चन है अभिवर्ति सम्मंदी सैक्षिक प्रशाषन के व्यक्तिक कारक का लक्षन नहीं है शिक्षा के उद्देश, सहयोग, शत्ता या प्रशाषक यहां जो आपका सही अंसर है वो हुगा फोर्थ अर्थात प्रशाषक अभिवर्ति सम्मंदी सैक्षिक प् जिला दीश को, जिला सैक्षिक प्रकोष्ट अधिकारी का, जिला सिक्ष्य अधिकारी का या जिला परिशद का, तो यहाँ पर जो सही अंसर होगा आपका, वो सही अंसर है जिला सिक्ष्या अधिकारी, थरड अंसर आपका सही होगा. नेक्श्ट कोश्चिन है शिक्षा प्रशासन के छेतर का उधारण नहीं है उत्पदन, जन कल्यान, करमचारी वर्ग या फिर रचना तो यहांपर आपका सई अंसर होगा फोर्थ रचना नेक्स्ट कोशिन है शिक्षा प्रिशासन तता छात्र के शंबंदों को बताने वाला कारक है शिक्षा संरचना में बालकों के व्यक्तित निर्मान के प्रावधान बालक को शर्म से दूर रखने के प्रावधान बालक को शमाज से प्रतक रखने के प्रावधान या शिक्षा सनरचना में बालक के एकांग की पक्ष का विकास करने के प्रावधान तो इन options में जो आपका सई answer बैठेगा वो सई answer फर्स्ट ही होगा शिक्षा सनरचना में बालकों की व्यक्तित निर्मान के प्रावधान Next question है निशूल के मनिवारी सिक्षा की व्यवस्ता करने कलपना किस प्रकार के सैक्षिक प्रशासन में की गई First option है प्रजात आंत्रात्मक सैक्षिक प्रशासन का सर्वारा सैक्षिक प्रशासन का आंत्रिक सैक्षिक प्रशासन का या फिर बाहिये सैक्षिक प्रशासन का तो यहां आपका जो सही आंसर होगा वो होगा प्रजात अंत्रात्मक शैक्षिक प्रशाशन का. Next question है प्रजात अंत्रिक शैक्षिक प्रशाशन में बल दिया जाता है नमर एक शमरूपता के बजाए समानता पर, सैक्षिक आउशरों की समानता पर, व्यक्ति के समर्वांगे और विकास पर या फिर इन सभी पर. तो यहां जो आपका सही आंसर होगा वो होगा फोर्थ अर्थात उप्रियुक्त सभी पर. अगला question है सैक्षिक प्रशाशन का एक प्रमुक कारण व्यक्तिक अत्य तो दूसरा कारक सामाजिक है, बोगोली के वातावरणी या फिर सांस्कृतिक है, तो इन चार उप्सोनों में जो आपका सही आंसर होगा वो होगा थर्ड वातावरणी हैं. अगला question है सैक्षिक प्रशाशन के वातावरणी कारकॉम में निमने से जो नहीं है वह है, सामाजिक रीतिया, सरकार के व्यक्ति, समुधाय का चरित्रिया, सरकार की प्रकर्ति, तो यहाँ इसका जो सही आंसर होगा, वो होगा सामाजिक रीतिया, तो इस प्रकार आज इस वीडियो में हमने अधिन किया एजिक कैशनल जो management है, इसकूल management के पचास वे महतपूर्ण कोश्चन, जो इसके फर्स्ट टोपिक, जो की सैक्षिक प्रशासन एम प्रबंद की आउधारना से लिए गए हैं, ये multiple choice question काफी महतपूर्ण है, इनको देखने के बाद में आपको अन्य अधिन सामगरी की आपशक्ता नहीं होगी, इसी प्रकार हम इसके पार्ट सेकंड में लेकर के आएंगे, इससे अगले टोपिक राजथान में सेक्षिक संगठने में प्रबंदन के महतपूर्ण कुछ और पचास से सम्मंदेद multiple choice question, नियमी तैयार ये तो जुड़े रही हमारे ग्यांधारा हर्शोली चैनल के साथ में